सिनेमा में कॉमेडियंस की एक ख़ास जगह रही है। अलग अलग एरा में कई कॉमेडियंस बहुत मशहूर हुए, कईयों ने स्टार स्टेटस पाया, लेकिन वो पहले comedian जो अपने ज़माने के स्टार बने वो थे Noor Mohammad Charlie. वो पहले ऐसे comedian थे जिन पर गाने भी फिल्माए गए और जिन्होंने लीड रोल में काम भी किया। उनका असली नाम तो था नूर मोहम्मद हाजी अहमद, लेकिन वो चार्ली चैपलिन के बहुत बड़े फ़ैन थे और उनसे इतने प्रभावित थे कि उन्हीं की तरह एक्ट किया करते थे। उन्हीं के जैसी मूछें भी थीं, इसीलिए उन्हें बाबा चार्ली भी कहते थे। बाद में उन्होंने अपने नाम के साथ चार्ली लगा लिया और बन गए Noor Mohammad Charlie. ये गाना 2014 में आई फिल्म मैं तेरा हीरो का है।
पलट तेरा ध्यान किधर है, ये तेरा हीरो इधर है।
सालों पहले इस कैची फ्रेज को गाने में बदलने का काम भी Noor Mohammad Charlie ने ही किया। वो फिल्म थी 1943 में आई संजोग, जिसमें वो हीरो थे और हीरोइन थी मेहताब।
ओ दिले नादा, ओ दिले नादा, ओ दिले नादा, पलट तेरा ध्यान किधर है भाई?
1911 में जन्मे नूर मोहम्मद ने 1928 से मूक फिल्मों से सिनेमा की दुनिया में कदम रखा। 1932 में एक फिल्म आई पाक दामन रक्कासा। इस फिल्म के निर्देशक बी आर ओबरॉय ने फिल्म में बाबा चार्ली नाम के किरदार को पेश किया। उस किरदार के हाव भाव, अंदाज और ओवरऑल गेटअप ने धमाल मचा दिया था। फिर 1933 की फिल्म इंडियन चार्ली से नूर मोहम्मद दर्शकों के दिलो दिमाग पर छा गए। इसके बाद वो चंदूलाल शाह के रंजीत स्टूडियो से जुड़ गए। उनका हैट, मूछें, उनकी चाल ढाल एक तरह से उनका ट्रेडमार्क बन गए और फिर आने वाली हर फिल्म के साथ Noor Mohammad Charlie का क्रेज़ बढ़ता ही गया और एक समय वो हाईएस्ट पेड comedian बन गए। Noor Mohammad Charlie हास्य को कभी भी कैजुअली नहीं लेते थे। वो अपने किरदार पर भरपूर मेहनत करते थे। एक फिल्म में जब उन्हें बाल काटने वाले का रोल दिया गया तो वो कई दिनों तक बाकायदा सैलून में जाकर स्टडी करते रहे कि कैंची कैसे पकड़ी जाती है, बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए वगैरह वगैरह। और फिर जब वो शूट पर पहुंचे तो पूरा का पूरा हेयर कट किट उनके पास था। उस समय के एक मशहूर फिल्म क्रिटिक थे बाबू राव पटेल, जो पहली फिल्म मैगजीन फिल्म इंडिया के एडिटर और पब्लिशर थे। उनके बारे में कहा जाता है कि वो कभी-कभी बहुत क्रिटिकल हो जाते थे, अगर हार्श कहें तो भी गलत नहीं होगा। वो किसी फिल्म का रिव्यू करते हुए ना तो बड़े स्टार या फिल्म मेकर का लिहाज करते थे, ना ही किसी से इन्फ्लुएंस होते थे। मगर Noor Mohammad Charlie के अभिनय को हमेशा उनकी सराहना मिलती रही। Noor Mohammad Charlie को वो भारत का इकलौता comedian मानते थे।
1940 की फिल्म अछूत में Noor Mohammad Charlie ने काठियावाड़ी लहजे में डायलॉग्स बोलकर सबको हैरान कर दिया। उसी साल आई मुसाफिर, जिसमें उन्होंने प्रिंस का रोल किया। अपने गाने भी खुद ही गाए। उनका इतना क्रेज था कि जब 1941 में उनके निर्देशन में बनी पहली फिल्म ढिंडोरा आई तो पहले हफ्ते में उसकी रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग हुई। पागल, मनोरमा, फर्जंद हिंद, तूफान मेल, कॉलेज गर्ल, रात की रानी, सेक्रेटरी, ठोकर, पगली, चांद तारा, बैरिस्टर्स वाइफ, संजोग, तकदीर, मुसाफिर उनकी कुछ मशहूर फिल्में थीं। लेकिन अब इनमें से कुछ ही फिल्मों के प्रिंट मौजूद हैं। पार्टीशन के बाद Noor Mohammad Charlie पाकिस्तान चले गए और वहाँ की फिल्मों में काम करना शुरू किया, मगर वहाँ उन्हें वो कामयाबी नहीं मिली। 1960 में वो फिर से भारत आए और यहाँ कुछ एक फिल्मों में काम किया। 1963 की फिल्म अकेली मत जाइयो उनकी आखिरी फिल्म थी।
अरे हीरा कहाँ से आ गया? मैं तो लकड़ी की बात में क्या, क्या नाम है लड़की की बात कर रहा था।
इसके बाद वो अमेरिका शिफ्ट हो गए और वहीं 30 जून 1983 को उनकी मौत हो गई। आज Noor Mohammad Charlie के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन भारतीय सिनेमा के पहले star comedian के रूप में उन्हें हमेशा याद किया जाता रहेगा।